इस तरह से अचार बनाने के लिए मैंने हाफ के जी सूरन लिया है। इसको मद्रासी सूरन बोला जाता है। इससे हाथ में खुजली नहीं होती है, यानी कि इचिंग नहीं होती है। तो इसको आप हाथ से काट सकते हैं बिना कुछ लगाए हुए हाथ में। तो इसमें जो मिट्टी लगा है, पहले इस मिट्टी को अच्छी तरीके से धुल लेंगे, उसके बाद इसका छिलका निकाल देंगे और फिर इसको कट करेंगे। इस तरह से मैंने इसको धुल लिया है और इसका छिलका भी निकाल दिया है। तो अब इसको कट करेंगे। पहले पतले पतले टुकड़े में कट कर लेंगे। ये बहुत ज़्यादा हार्ड होता है तो संभाल के कट करेंगे, हाथ में लगने का डर है। अब इसको फिर से पतले टुकड़े में कट करेंगे। साइज आप अपनी पसंद अनुसार रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से कट कर लेंगे। ना तो बहुत ज़्यादा मोटा रखेंगे, ना तो बहुत ज़्यादा पतला रखेंगे। तो सारा सूरन इस तरह से कट करके रख लेंगे। इस तरह से suran ka achar आप ज़रूर बनाइएगा, खाने में बहुत बढ़िया लगता है। तो इस तरह से मैंने सारा सूरन कट कर लिया है। तो अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डालेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम हो गया है तो वन टेबल स्पून सौंफ डाल देंगे। सौंफ का कलर चेंज हो गया है तो हाफ टी स्पून मंगरेल डाल देंगे, इसको कलौंजी भी बोलते हैं। और वन टीस्पून मेथी दाना डाल देंगे। वन टेबल स्पून सरसों डाल देंगे। मैं पीला सरसों डाल रही हूँ, आप काला भी ले सकते हैं। जब ये मसाला चटक जाएगा तब इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर डालने के तुरंत बाद ही इसमें ये सूरन डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिला देंगे। तो अच्छी तरीके से इसको मैंने मिला दिया है। तो अब इसको लो गैस फ्लेम पे दो मिनट के लिए कवर कर देंगे। दो मिनट हो गया है तो एक बार चला देंगे और फिर से दो से तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे। तीन मिनट बाद देखेंगे कि ये सॉफ्ट हो गया है। एक बार इसको चेक कर लेंगे। इस तरह से एक लेंगे और इसको देखिए कितनी आसानी से कट हो जा रहा है, तो इसका मतलब ये सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें लंबे और पतले टुकड़े में कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च की मात्रा आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और लहसुन डाल देंगे। अपनी पसंद अनुसार आप दोनों चीज़ों की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। हाफ टेबल स्पून से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर और डाल देंगे। और वन टीस्पून काला नमक और एक से डेढ़ टेबल स्पून सादा नमक डाल देंगे। और एक टेबल स्पून अमचूर पाउडर डाल देंगे। और दो से तीन पिंच हींग डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे और कढ़ाई गैस से उतार लेंगे ताकि जल्दी से अचार ठंडा हो जाए। तो अचार अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है। अब इसमें एक से डेढ़ टेबल स्पून विनीगर डाल देंगे।
और एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल और डाल देंगे। तेल मैंने गरम करके फिर ठंडा कर लिया है। तो सभी चीज़ों को फिर से अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब एक कांच का कोई जार लेंगे और उसमें भर के रख देंगे। इस अचार को आप एक साल तक रख सकते हैं, बिल्कुल नहीं ख़राब होता है। लेकिन अगर आपको एक साल के लिए रखना है तो इसमें एक से दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल गरम करके और डाल दीजिए। मैं यहाँ पे अचार कम बनाई हूँ तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा, इसलिए मैं इसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं डाली हूँ। लेकिन आप इसको जब भी निकालिए तो साफ़ और सूखे चम्मच से निकालिए और जिस जार में रखिए वो भी अच्छी तरीके से साफ़ और सूखा हो। तो अगर आपको मेरी ये अचार बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ like कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो subscribe करके बेल आइकन दबाकर ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thanks for watching, take care, bye bye.